हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज आपको अपने चैनल examcrack में बिहार दरोगा का जो Arihant Publication का बुक निकाला गया उसमें 30 मॉडल प्रैक्टिस सेट है, उसका आज सेट नंबर 1 का वीडियो बना रहे हैं, जिसमें कि आपको फुल सॉल्यूशन दिया जाएगा। और अच्छा लगे तो लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। जो भी बिहार दरोगा या बिहार पुलिस या अन्य भी किसी एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर रहे हैं उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्नों का सेट है, और अपने दोस्तों में शेयर अवश्य करें। आइए प्रश्न संख्या 1 से शुरुआत करते हैं। इसमें कह रहा है कि किस शासक ने गंगा एवं सोन नदियों के संगम पर पाटलिपुत्रा नामक नगर की स्थापना किया था? तो उदयन के द्वारा किया गया था। मेगास्थनीज के अनुसार मौर्यकालीन समाज में स्त्रियों की दशा के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो सत्ताधारी वर्ग में जो है बहुविवाह का बढ़ता प्रचलन था, यह सही है। सम्राट के अंगरक्षकों के रूप में स्त्रियों की नियुक्ति की जाती थी, यह भी सही है। विधवा विवाह की अनुमति थी, यह सही है, जबकि तलाक की अनुमति नहीं थी। आंसर हो जाएगा 1 2 3, ऑप्शन नंबर 2। निम्नलिखित नयनारों में से किसको अप्पार कहा जाता है? तो तिरुनवक्कारासु को जो है अप्पार के नाम से जाना जाता है। कार्बन डेटिंग विधि से सिंधु सभ्यता की कितनी आयु सिद्ध किया गया है? तो इसका आयु है 2500 से 1750 ईसा पूर्व। ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर। दक्षिण भारत में सर्वप्रथम एक विस्तृत साम्राज्य के निर्माण किसने किया था? तो चोलों के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न संख्या है, कुम्हरार स्थल किससे संबंधित है? तो कुम्हरार जो है पाटलिपुत्रा से संबंधित है। निम्नलिखित में से किसने औरंगजेब के विरुद्ध प्रथम जाट विद्रोह का नेतृत्व किया था? तो गोकुल के द्वारा किया गया था। निम्नलिखित में से किस मराठा शासक ने औरंगजेब के पुत्र अकबर को अपने दरबार में शरण दिया था? तो संभाजी के द्वारा शरण दिया गया था। यह राजा राम के बाद शासक मराठा शासक बना था। उपनिषद काल में राजा अश्वपति शासक थे कहाँ के? तो यह कैकेयी के थे। ऑप्शन नंबर 2 सही हो जाएगा। निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं बताना है, तो ये सही है। निजामशाही अहमदनगर, इमादशाही बरार, आदिलशाही बीजापुर, जबकि कुतुबशाही वंश, कुतुबशाही वंश हैदराबाद में था। तो इसलिए आंसर हो जाएगा डी नंबर, क्योंकि यह गलत है, हैदराबाद होगा सही। निम्नलिखित में से कौन सा शहर फिरोज शाह तुगलक द्वारा नहीं बसाया गया? तो फिरोज शाह तुगलक ने जौनपुर, हिसार और फिरोजाबाद को बसाया था, जबकि तुगलकाबाद को गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा बसाया गया था। आंसर हो जाएगा बी नंबर। किस संत ने 14वीं सदी में भक्ति आंदोलन को उत्तर भारत में प्रबल बना दिया था? तो वह रामानंद था।
अगला प्रश्न संख्या, बिहार में मौर्यकालीन अभिलेख किस स्थान से प्राप्त नहीं हुए हैं? तो मौर्यकालीन अभिलेख जो है प्राप्त तो सासाराम को सासाराम, लौरिया नंदनगढ़, लौरिया अरेराज से प्राप्त हुआ है, लेकिन यह अभिलेख पर उत्कीर्ण नहीं था। पाटलिपुत्रा से भी अभिलेख मिला है लेकिन इस पर उत्कीर्ण नहीं है लिखा हुआ, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। भारतीय रंगमंच में यवनिका पर्दा का शुभारंभ किसने किया था? तो यूनानियों के द्वारा किया गया था। मुगल बिहार का गवर्नर रहा है, कौन सा मुगल कालीन बिहार का गवर्नर रहा? तो वह था Muzammil Khan. Option number D सही हो जाएगा। निम्न में से कौन सा बहुलक या बहुलकों में विनाइलिक एकलक इकाई होता है? तो वह हो जाएगा पीवीसी। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न संख्या निम्नलिखित हो गया। शेविंग क्रीम की मृदुता किसके द्वारा संवर्धित की जाती है? तो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा। रबर के व्यापारिक वल्कनीकरण में किसका प्रयोग किया जाता है? तो गंधक का एक से डेढ़ परसेंट तक मिश्रित किया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया में कौन सी क्रिया नहीं होती है? तो इसमें जो है उपरोक्त में से कोई नहीं हो जाएगा, क्योंकि एटीपी का संश्लेषण होता है, नाभिकीय अम्लों का संश्लेषण होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर स्टेरॉइड का संश्लेषण होता है, सभी होता है, तो आंसर रहेगा डी नंबर। स्नायु किन तंतुओं से मिलकर बने होते हैं? तो यह हो जाएगा पीले लचीले तंतुओं से बने हुए होते हैं। नीला थोथा रासायनिक रूप से क्या है? तो नीला थोथा को कॉपर सल्फेट बोला जाता है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। रेगुर मिट्टी सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? रेगुर मिट्टी को काली मिट्टी के नाम से जाना जाता है और काली मिट्टी सर्वाधिक जो है महाराष्ट्र में पाया जाता है। आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा। अगला है, भारत में आप्लावी वन डायलूवियल फॉरेस्ट कहाँ पाया जाता है? तो यह सुंदरबन में पाया जाता है। आर्द्र पर्वतीय वन कहाँ पाया जाता है? ऑप्शन के अकॉर्डिंग बताना, तो यह नीलगिरी पर्वत में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। कुद्रेमुख लौह खनिज परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो कुद्रेमुख लौह खनिज परियोजना जो है कर्नाटक में अवस्थित है। अगला प्रश्न संख्या है, सर क्रीक कहाँ स्थित है? सर क्रीक जो है भारत एवं पाक सीमा पर स्थित है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। हिमालय में सबसे गहन अपरदन है कहाँ? तो यह शिवालिक के उपरांत, शिवालिक उपांत में, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। भारत को कितने भूकंपीय जोन अंचल में विभाजित किया गया है? तो चार अंचल में विभाजित किया गया है, तीन चार पाँच छः zone number, option number C हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा भारत में ज्वालामुखी द्वीप है? तो बैरन जो है अंडमान निकोबार में है। आग्नेय शैल की शिराओं से प्राप्त होने वाला खनिज कौन सा है? तो हीरा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा।
कश्मीर को शेष भारत से जोड़ने वाला दर्रा है, कौन सा दर्रा? तो बनिहाल दर्रा है। पारिस्थितिकी कर्मता किससे संबंधित है? तो यह हो जाएगा पारिस्थितिकी तंत्र में जीव के स्थितिपरक एवं क्रियात्मक संबद्धता से संबंधित है, पारिस्थितिकी कर्मता कहते हैं। पारिस्थितिकी के जनक कौन है? तो यह हो जाएगा Ernst Haeckel, option number A. सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? तो यह हो जाएगा शांत घाटी में। अगला प्रश्न संख्या है, एम के गांधी के अनुसार अस्पृश्यता का सामाजिक आर्थिक सुधार संपन्न किया जा सकता है कुटीर उद्योगों को स्थापित करके, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। भारत में वर्ष 1918 में प्रथम मजदूर संघ की स्थापना किसने किया था? तो बीपी वाडिया के द्वारा किया गया था। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बीपी वाडिया, दो नंबर ऑप्शन में। भारत के विभाजन की बाल्कन प्लान किसकी उपज थी? तो यह माउंटबेटन के मस्तिष्क का उपज था। अगला प्रश्न संख्या देखते हैं अड़तीस नंबर। भारत के विभाजन की घोषणा के समय भारत का वायसराय कौन था? तो भारत के विभाजन के समय लॉर्ड माउंटबेटन था। भारत का विभाजन उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था। कोलकाता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसने किया था? तो वेलेजली के द्वारा किया गया था। चंपारण सत्याग्रह के दौरान गांधी जी पर मुकदमा कहाँ चलाया गया था? तो मोतिहारी में चलाया गया था। पेशवाई को कब समाप्त किया गया था? तो 1818 ईस्वी में पेशवाई को समाप्त किया गया था। आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन। निम्नलिखित में से किस लड़ाई ने अवध के नवाब को ईस्ट इंडिया कंपनी पर निर्भर बना दिया था? तो यह प्लासी की लड़ाई सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था, इसी के दौरान कर दिया गया था निर्भर। निम्नलिखित में से कौन सा एकमात्र यहूदी वायसराय था? यहूदी वायसराय लॉर्ड रीडिंग था, ऑप्शन नंबर डी। भारतीय परिषद अधिनियम 1909 का सर्वग्राह्य नाम कौन सा है? तो 1909 को मार्ले मिंटो सुधार के नाम से जाना जाता है, जबकि 1919 को मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड के नाम से जाना जाता है। तो आंसर हो जाएगा ए नंबर। प्राचीन स्मारक संरक्षण एक्ट किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में पारित किया गया था? तो प्राचीन स्मारक संरक्षण एक्ट जो पारित किया गया था लॉर्ड कर्जन के समय पारित किया गया था। विलियम बेंटिक के द्वारा सती प्रथा कब समाप्त किया गया था? तो अठारह सौ उनतीस ईस्वी में समाप्त किया गया था राजा राम के सहयोग से। भारत में कर्जन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से किसने की थी? तो जी के गोखले के द्वारा किया गया था, गोपाल कृष्ण गोखले। निम्न में से सहायक संधि स्वीकार नहीं किया था किसने? तो इंदौर के होलकरों ने। वर्ष 1940 में रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी का गठन किसने किया था? तो एस एस गांगुली के द्वारा जो है किया गया था रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी का। तो आंसर क्या हो जाएगा? B number option, sorry radical democratic party है। तो रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी का जो 1940 में हुआ था इसका एम एन राय के द्वारा किया गया था। M N Roy answer number हो जाएगा डी नंबर।
अगला प्रश्न संख्या है फिफ्टी नंबर। अरे भारत और पाकिस्तान के विभाजन संबंधी प्रस्ताव किसमें सम्मिलित है? तो यह जो है माउंटबेटन योजना में सम्मिलित था, जबकि कैबिनेट मिशन योजना में यह प्रस्ताव नहीं था विभाजन का। सौम्य सौम्येंद्र नाथ टैगोर द्वारा स्थापित दल का नाम क्या है? तो इसमें जो है क्रांतिकारी साम्यवादी दल, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना किसने किया था? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा किया गया था। पूर्व मध्यकालीन भारत में निम्न में से कौन सा नागर शैली की वास्तुकला को प्रदर्शित करता है? तो नागर शैली का जो प्रदर्शित करता है वह हो जाएगा आपको वर्गाकार चबूतरा का निर्माण और उच्च सतह योजना। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? एक और तीन, ऑप्शन नंबर सी में है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म असंगत है? तो यह हो जाएगा, यह शासक है, उसका मकबरा कहाँ और स्थान दिया गया। तो अकबर का सिकंदरा में है, जहांगीर का लाहौर में, बाबर का काबुल में, जबकि शाहजहां का दिल्ली में ना होकर के शाहजहां का जो है आगरा में है। तो आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर कर इनकरेक्ट है। पल्लवों के एकाश्मीय रथ मंदिर कहाँ मिले हैं? तो कहाँ से मिले हैं? तो यह महाबलीपुरम से। आंसर नंबर डी हो जाएगा। फिफ्टी सिक्स नंबर प्रश्न है, इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस बटा बत्तीस। किस शहर को पूर्व का मोती कहा जाता है? तो यह सिंह टोक्यो को कहा जाता है पूर्व का मोती। फिफ्टी एट नंबर है, इसका आंसर जाएगा दस दशमलव आठ, ऑप्शन नंबर डी। स्टील मिश्र धातु है किसका है? तो लोहा, nickel, chromium, option number B हो जाएगा। अगला प्रश्न संख्या है साठ नंबर। रेफ्रिजरेटर में खाद्य पदार्थों को ताज़ा रखने के लिए पदार्थ को किस तापमान पर सुरक्षित रखना चाहिए? तो चार डिग्री सेंटीग्रेड पर। भारत में सर्वप्रथम मुद्रा का अवमूल्यन किस वर्ष में किया गया था? तो उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में किया गया था। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की चर्चा की गई है? तो धन विधेयक की चर्चा जो है अनुच्छेद 110 में है। किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस 21 मई को मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। हम्बोल्ट जलधारा को किस अन्य नाम से जाना जाता है? हम्बोल्ट जलधारा को जो है पेरू की जलधारा के नाम से जाना जाता है। तो आंसर ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा। गुजरात में गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना किस वर्ष में किए थे? तो साबरमती आश्रम की स्थापना 1917 में किए थे। ऑप्शन में 1916 नहीं है, 16 रहता तो 1916 होता है इसमें। विश्व पृथ्वी दिवस किस दिन मनाया गया था? तो विश्व पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर जो है सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न संख्या, बोगी शब्द का संबंध किस खेल से है? तो बोगी शब्द जो है गोल्फ खेल से संबंधित शब्द है। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह हैदराबाद में स्थित है। एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ? एडीबी का जो मुख्यालय है वो मनीला फिलीपींस में है।
विश्व मानक दिवस कब मनाया जाता है? विश्व मानक दिवस प्रति वर्ष चौदह अक्टूबर को मनाया जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न संख्या है, किस महासागर में द्वीपों की संख्या सर्वाधिक है? तो सर्वाधिक द्वीप जो है प्रशांत महासागर में है। बिहार राज्य के पश्चिमोत्तर कोने पर स्थित हिमालय की एक चोटी को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो यह हो जाएगा सोमेश्वर की पहाड़ी। बिहार के अधिकांश भाग आच्छादित है किस मिट्टी से? तो बिहार का अधिकांश भाग जो है कछारी मिट्टी से जो है घिरा हुआ। ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर। अगला प्रश्न संख्या है, सारण प्रमंडल में कितने जिले आते हैं? तो सारण प्रमंडल में सारण आता है और सिवान आता है और गोपालगंज, तो तीन जिला हो जाएगा गोपालगंज, सारण और सिवान। बिहार की जलवायु को कहा जाता है क्या? तो संशोधित महाद्वीपीय जलवायु, ऑप्शन नंबर बी। बिहार के उत्तरी भाग में प्रवाहित होने वाली नदी जो गंगा में मिलती है उसे पूर्व से पश्चिम की ओर बताना है। तो पूर्व से पश्चिम की ओर हो जाएगा महानंदा, कोसी, बलान, उसके बाद कमला। आंसर नंबर ए हो जाएगा ऑप्शन नंबर। बिहार में गर्म जल स्रोतों का सुप्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल कहाँ है? तो गर्म जलकुंड जो है राजगीर में अवस्थित है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, नालंदा जिला में पड़ता है। जूट का सर्वाधिक उत्पादन होता है कहाँ? तो बिहार के पूर्णिया जिले में। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए नंबर हो जाएगा। राज्य सरकारों का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? संवैधानिक रूप से राज्यपाल होता है, जबकि कार्यकारी रूप से मुख्यमंत्री होता है। तो आंसर हो जाएगा बी नंबर। पटना नगर निगम की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हुआ था। बिहार में बंदूक बनाने का कारखाना कहाँ स्थित है? तो वह मुंगेर में है, मीर कासिम के दौरान स्थापना किया गया था। बिहार में उर्वरक उद्योग कहाँ अवस्थित है? तो बिहार में उर्वरक उद्योग जो है बरौनी में स्थित है। लेटेराइट मिट्टी का प्राधान्य है कौन सा? तो लेटेराइट मिट्टी जो है मालाबार तटीय प्रदेश में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। बिहार में किस तिथि को शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है? शिक्षा दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष ग्यारह नवंबर को। राष्ट्रपति की मृत्यु के बाद उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का पद कब तक संभाल सकता है? तो अधिकतम से अधिकतम छः माह तक ही संभाल सकता है, तो अधिक से अधिक छः माह। अगला प्रश्न संख्या है मैथ का है, इसका आंसर हो जाएगा forty seven, option number A. Eighty seven है, इसका आंसर हो जाएगा सॉरी जी के। भारत सरकार का प्रथम कानून अधिकारी कौन होता है? तो महान्यायाधीश अटॉर्नी जनरल, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा।
भारतवर्ष में मताधिकार की आयु किसके द्वारा 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किया गया था? तो संवैधानिक संशोधन इकसठवां संविधान संशोधन के तहत किया गया था। तो आंसर हो जाएगा बी नंबर। भारत के संविधान द्वारा अवशिष्ट शक्तियों को केंद्र सरकार में निहित करने से क्या घोषित होता है? तो भारत का जो अवशिष्ट शक्तियाँ केंद्र सरकार में निहित है, इससे होता है कि भारत जो है अर्धसंघीय है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति होती है जब क्या होगा? तो न्यायालय के कोरम जो न्यायाधीश जो होता है वो कोरम गणपूर्ति नहीं हो पाता है, तो उसके लिए तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति किया जाता है। आंसर नंबर हो जाएगा डी नंबर। अगला हो जाएगा, भारतीय निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के संविधान की चौथी अनुसूची को सही सही वर्णित करता है? तो भारत के चौथी अनुसूची में राज्यसभा के सीटों का आवंटन है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। निम्न में से कौन सा विषय पंचायती राज संस्थाओं के शक्तियों के अंतर्गत नहीं आता है? तो न्यायिक पुनरीक्षण जो है पंचायती राज का शक्ति नहीं है। अगला प्रश्न संख्या, शब्द दलित वर्ग का प्रयोग भारत में पहली बार किस कहाँ किया गया था? तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में किया गया था। अगला प्रश्न संख्या, समवर्ती सूची में लिखे गए विषय पर अधिनियम बनाने का अधिकार किसे होता है? तो समवर्ती सूची में संघ और राज्य दोनों अधिनियम बना सकता है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। भारत में पंचायती राज प्रतिनिधित्व नहीं करता है। तो पंचायती राज का जो प्रतिनिधित्व करता है सत्ता का विकेंद्रीकरण, सामुदायिक विकास, लोगों की हिस्सेदारी, जबकि राजनीतिक मुद्दे यह जो है प्रतिनिधित्व नहीं करता है। अगला प्रश्न संख्या, भारत के संविधान के अनुसार भारत के राष्ट्रपति के कार्यालय में रिक्ति को कितनी अवधि के भीतर भरा जाना चाहिए? तो अधिकतम छः माह के अंदर भर लिया जाना चाहिए राष्ट्रपति का पद। स्फीति एवं मूल्य वृद्धि के काल में मुद्रा की पूर्ति क्या होता है? तो मुद्रा की पूर्ति बढ़ जाती है। कौन सा ऐसा कर है जो केंद्रीय सरकार द्वारा लगाया जाता है लेकिन उससे प्राप्त आय को केंद्र और राज्यों में विभाजित किया जाता है? तो यह हो जाएगा केंद्रीय उत्पाद शुल्क। अगला प्रश्न संख्या रीजनिंग का है, इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन 99 का। 100 नंबर प्रश्न है और लास्ट प्रश्न है, इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन। और जो भी इससे वीडियो को देख रहे हैं उसे सब्सक्राइब अवश्य करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। इसका आंसर सॉल्यूशन के साथ हमारे टेलीग्राम पर उपलब्ध कराया जाता है। थैंक यू, धन्यवाद।